Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर में। बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलेंगे सर लेक्चर्स नहीं आ रहे थे। हाँ यार, मैं इस बात को एग्री कर रहा हूं और इसका रीजन था ब्रह्मास्त्र बुक। तो भाई हमारी ब्रह्मास्त्र बुक 2025 के लिए रेडी हो चुकी है, आपके सामने पेश होने वाली है बहुत ही जल्दी। बीच में आपने वीडियो भी देखे होंगे या आपने Dinesh Sir को देखा होगा कि श्री छत्रपति संभाजी नगर में जाके प्रिंटिंग प्रेस में जाके मिलने गए थे सर बुक की छपाई से रिलेटेड काम करने के लिए। और बहुत जल्दी मेरे ख्याल से इस महीने के एंड एंड तक, लास्ट वीक तो चल ही रहा है भाई, बस दो चार पांच दिन में आपको अनाउंसमेंट भी आ जाएगा कि हमारी ब्रह्मास्त्र का सेकंड वर्जन जिसमें 2024 तक के क्वेश्चन दिखेंगे आपको। बहुत जबरदस्त बुक बन रही है, बहुत जबरदस्त बुक बन रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज की एकदम मिनिमम प्राइस में रखी जा रही है कि भाई बच्चों को ज़्यादा फाइनेंशियली इश्यू ना हो, पेज भी बहुत ज़्यादा है तो कोशिश की जा रही है कि यार कम से कम प्राइस में बच्चों को दी जाए, जो मार्केट के कंपेयर में बहुत ही मिनिमम रेट में, जिसमें 2021, 22, 23, 24, 4 साल के जबरदस्त कंप्लीट पेपर आपको मिलेंगे फिजिक्स, Chemistry और मैथ्स के। तो चलिए अब हम आ चुके हैं बैक टू the track, जहां पर हम शुरू किए थे ELECTROCHEMISTRY और उसी चीज को मैं आगे लेके चलने वाला हूं। बहुत आराम से ये चैप्टर चल रहा है और मजेदार तरीके से खत्म हो जाएगा। आज के कंसेप्ट में ELECTROCHEMISTRY की अगर मैं बात करूं तो आज के लेक्चर में हम बात करने वाले कि यार ये मोलार कंडक्टिविटी क्या होता है और कंडक्टिविटी और मोलार कंडक्टिविटी का रिलेशन क्या होता है और वेरिएशन के बारे में बात करेंगे। बहुत जबरदस्त टॉपिक है, थियोरेटिकल टॉपिक है थोड़ा सा, बट मजा बहुत आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं ELECTROCHEMISTRY एज यूजुअल चैप्टर हमारा। अब इसमें मोलार कंडक्टिविटी की बात करते हैं। सर मोलार कंडक्टिविटी क्या है, what is molar conductivity? तो याद रखना कि मोलार कंडक्टिविटी जो होता है, अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा कि सर कंडक्टिविटी जो होता है वो हम इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम बात कर रहे थे कि एक मीटर क्यूब में या एक सेंटीमीटर क्यूब में जो हमारे पास इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस था वही हमारा कंडक्टिविटी हो जा रहा था, राइट। मोलार कंडक्टिविटी बोलता है कि भाई मैं अगर मेरी बात करेंगे तो मैं कौन जो कंडक्टिविटी है उसको अगर मैं कॉन्सेंट्रेशन से डिवाइड कर दूं तो मैं बन जाऊंगा मोलार कंडक्टिविटी। मतलब conductivity, molar conductivity is the ratio of conductivity of a solution to the concentration of the solution. मतलब it is the ratio of conductivity. ध्यान से देखो जरा, रेशियो ऑफ कंडक्टिविटी, रेशियो मतलब डिवाइड करना है, किसको डिवाइड करना है सर? कंडक्टिविटी को। किससे डिवाइड करना है? टू, टू मतलब जिससे डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना है? The concentration से। तो बड़ा प्यारा सा इंफॉर्मेशन आ जाएगा। It is given as molar conductivity को लैम्डा से दिखाते हैं इस तरह से, देख लो फिर से इस तरह से दिखाते हैं, that is conductivity upon C. ये हमारा हो गया कंप्लीट आंसर। कोई दिक्कत है? अगर आप बोलेंगे सर इसका एसआई यूनिट क्या होगा, बड़ा प्यारा सा इंफॉर्मेशन। कंडक्टिविटी क्या होता था? Ohm inverse metre inverse. Concentration को हम बोलेंगे मोल पर मीटर क्यूब, तो मीटर क्यूब ऊपर चला गया इस तरह से और मोल ऊपर जाएगा तो इनवर्स बन जाएगा। मतलब फाइनली हमारा जो ऐसा यूनिट निकल कर आएगा वो आ जाएगा ohm inverse metre to mole minus one. ये हमारा ऐसा यूनिट आएगा। इसकी जगह पे आप सीमेन भी देखते हो, एस कैपिटल एस भी देखते हो, चलेगा। बहुत से लोग कंफ्यूजन होंगे सर ये कैसे आ गया, ये समझ में नहीं आ रहा है क्या किया आपने। तो ये अगले स्लाइड में मैं दिखाने वाला ही हूँ क्योंकि हमको वो सॉल्व करना ही है बाय डिफॉल्ट। चलिए अगला है relation between conductivity and molar conductivity. तो मैं इसी की बात कर रहा था। तो अगर आपको याद होगा फॉर्मूला हमने अभी ताजा ताजा बनाया है। क्या फॉर्मूला है सर? We know that. नहीं जानते हो? अरे फिर भी लिख दो। हम जानते हैं, हम जानते हैं। क्या जानते हैं सर? कि lambda equal to K upon C होता है। अब हम ये मान रहे हैं कि जो कॉन्सेंट्रेशन है बच्चा, let the concentration, let the concentration of solution, let the concentration be C mole per litre. जैसे कि हम जानते हैं कि भाई कॉन्सेंट्रेशन हमेशा मोल पर लीटर में होता है या डेसीमीटर क्यूब में होता है। तो अगर मैं ये चीज वहां पुटअप कर दूं तो उस हिसाब से अगर मैं देखूं तो यार एक लीटर में मुझे पता है कि सौ एम एल, सॉरी हज़ार एम एल होता है और एक एम एल एक सेंटीमीटर क्यूब के बराबर है। मतलब कहीं ना कहीं क्या हो गया बच्चा, एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब। तो अगर ये मैं ऊपर पुटअप करता हूँ तो मुझे आंसर मिल जाएगा K upon C mole per litre है, मोल पर लीटर है, बट लीटर को मैं क्या रिप्लेस करूंगा बच्चा, तो लीटर को मैं रिप्लेस करने वाला हूं सेंटीमीटर क्यूब के रूप में। तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा K upon C mole per litre को हम लिखेंगे एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब। अब ये देखो ये चीज़ डायरेक्ट ऊपर जाएगी, यही मैं आपको बता रहा था पीछे यूनिट में। तो ये बन जाएगा thousand into K upon C बन गया। अगर आप यूनिट की बात करेंगे तो ऑब्वियस है कि ये जो आपका सेंटीमीटर क्यूब है जब ये ऊपर जाएगा तो सेंटीमीटर क्यूब ही रहेगा और मोल जाके बन जाएगा माइनस वन। तो ये एक्स्ट्रा यूनिट आया हुआ है। इस यूनिट को जब हम के के यूनिट के साथ में मर्ज करेंगे तो हमको इसका फाइनल यूनिट मिल जाएगा। क्लियर है? यही मैं आपको बता रहा था कि मोल इनवर्स कैसे होता है, प्लस थ्री कैसे होता है। ये हो गया हमारा फाइनल रिलेशन। इसी रिलेशन की बात करते हैं, इसके ऊपर काफी न्यूमेरिकल्स बोर्ड में आए हुए हैं। दो मार्क का बहुत पसंदीदा क्वेश्चन है, बोर्ड वालों का तो भाई फेवरेट है ये, मतलब जब भी रहेगा न्यूमेरिकल्स यस पूछ लो, बिंदास पूछ लो। चलो अब हम एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं, मजेदार टॉपिक होने वाला है कि यार जो वेरिएशन है कॉन्सेंट्रेशन कम या ज्यादा करने पे कंडक्टिविटी और मोलार कंडक्टिविटी में क्या फर्क नजर आता है। तो बहुत ही ज्यादा ध्यान से देखना, मजा आ जाएगा आपको एकदम। मैंने यहाँ पे कंडीशन ले लिया है, मैं कंडक्टिविटी का वेरिएशन, कंडक्टिविटी का वेरिएशन विद कॉन्सेंट्रेशन चेक करने जा रहा हूँ। ये, ये इंफॉर्मेशन है। तो मैंने दो बीकर ले लिए इस तरह से। एक बीकर क्या है सर, एक बीकर है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का और दूसरा वीक बीकर है वीक इलेक्ट्रोलाइट का। और यहाँ पर मैंने इसको सोल्यूशन भर दिया है पूरा बढ़िया से, एकदम एकदम हाई क्वालिटी का सोल्यूशन डाल दिया है, मस्त एकदम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। यहाँ पर मैंने वीक इलेक्ट्रोलाइट ले लिया है। अब हमको बोला जा रहा है कि भाई कॉन्सेंट्रेशन कम या ज़्यादा करो, तो मैंने क्या किया, ये जो लेंथ है इसका हाइट है वो एक मीटर है और ये क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है, एक मीटर स्क्वायर है। तो फिलहाल हम बोलेंगे कि जो वॉल्यूम है वो एक मीटर क्यूब है। सेम यहाँ पर भी वही काम करना है कि यहाँ पर एक मीटर है, क्रॉस सेक्शन एरिया एक मीटर स्क्वायर है, तो उस हिसाब से जो वॉल्यूम होगा बीकर का एक मीटर क्यूब होगा। ध्यान से देखना जो बोल रहा हूँ। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में क्या होता है कि जब भी कोई इलेक्ट्रोलाइट हम डालते हैं एक्वा सॉल्यूशन के लिए तो वो पूरा का पूरा टूट जाता है। मान के चलो कि हमने एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट लिया है, अजम्पशन ले रहा हूं, ये मत बोलना कि सर सच में इतना ही होता है क्या, अजम्पशन ले रहा हूं कि अगर कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, एक मोल मैंने डाला है तो एक मोल के पूरे पार्टिकल टूट गए। अब एक मोल के पूरे पार्टिकल टूट गए, कितने आयन बनाएंगे, तो आपको एक मोल का वैल्यू पता होगा कि एक मोल अगर हम कोई भी चीज देते हैं तो वो जनरली इतने नंबर में होता है। तो सोचो इतना सारा आयन बन गया, ये पूरा पूरा आयन इतना ही बन गया। तब इतना बड़ा नंबर से हम सीखेंगे तो हमको कंफ्यूजन होगा, तो मैं छोटा नंबर ले लेता हूं कि मान के चलो कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हमको दस हजार आयन देता है, दस हजार आयन देता है, अजम्पशन में ले लो। तो मतलब फिलहाल एक मीटर क्यूब में कितने आयन है बच्चा, दस हजार आयन है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की खास बात यह है कि जब भी उसको एक्वा सॉल्यूशन में डालेंगे वो तुरंत पूरा का पूरा टूट जाता है, एक्स्ट्रा बचता नहीं है कि बाद में टूटूंगा, पूरा का पूरा टूट जाता है। अब ऐसे केस में जब मैं पानी इसके अंदर ऐड करना शुरू करूंगा तो सॉल्यूशन चैप्टर में आपने पढ़ा था कि यार जब किसी भी सॉल्यूशन में पानी मिलाते हैं that is called as a dilution, याद आ रहा है? अगर मैं डाइल्यूशन बढ़ाऊंगा तो सही मायने में मैं क्या कम कर रहा हूं, कॉन्सेंट्रेशन कम कर रहा हूं। तो जब मैं डाइल्यूशन बढ़ाऊंगा, डाइल्यूशन को कितना करूंगा बच्चा, उसको भी मैंने एक मीटर ले लिया। तो अभी फिलहाल एक मीटर क्यूब में एक हजार, दस हजार आयन थे, अब कितना हो गया सर, वन प्लस वन कितना हो गया, two metre into area one metre square, मतलब ये टोटल बन गया टू मीटर क्यूब। तो इस पूरे सोल्यूशन में कितने आयन है, तो आप बोलेंगे सर आयन तो वही रहने वाले हैं, क्योंकि आयन जितना टूटना था वो तो पहले ही टूट चुका है। इसका मतलब सर अभी भी आयन की मात्रा दस हजार है। तो अगर मैं यहाँ पे रेंज निकालूं क्या टू मीटर क्यूब में दस हजार है तो एक मीटर क्यूब में फिर कितना होगा, तो आप बोलेंगे सर उस हिसाब से तो पांच हजार आयन होने चाहिए। और पहले और दूसरे में फर्क जरा देखो, पहले स्टार्टिंग में एक मीटर क्यूब में दस हजार था, लेकिन अब पानी मिलाने के बाद एक मीटर क्यूब में पांच हजार का रेंज आ रहा है। इसका मतलब कि सर आप ये कहना चाह रहे हो कि कंडक्टिविटी कम हो गई। बिल्कुल सही जवाब, यही दिमाग में सेट करना है कि जब हम डाइल्यूशन को बढ़ाते हैं तब कॉन्सेंट्रेशन कम करते हैं और उसकी वजह से कंडक्टिविटी कम होती है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के अंदर। अगर मैं वीक की बात करूं तो सिंपल है, वीक में right now there is no ion, zero ion होते हैं, क्योंकि वीक आयन बनाता ही नहीं स्टार्टिंग में। बहुत पानी मिलाने के बाद तब जाके आयन उसके अंदर बनना स्टार्ट होता है। सोचो कि बहुत पानी जब मैंने मिलाया, बहुत पानी मिलाया, ठीक है, कितना मिला है, एक मीटर क्यूब और मिला दिया, मतलब टोटल लेंथ हो गया टू मीटर, और इसकी वजह से ये बन गया फिलहाल जीरो आयन थे एक मीटर क्यूब में, लेकिन दो मीटर क्यूब में मान के चलो कि दस आयन बन गए, हार्डली ऐसे छोटे मोटे आयन टूटे। तो बताओ एक मीटर क्यूब में कितने आयन हो गए इस हिसाब से, तो एक मीटर क्यूब में कम से कम पांच आयन होंगे। तो पांच आयन की वजह से हम क्या बोलेंगे, पहले जीरो था अब पांच हो गया, मतलब कंडक्टिविटी बढ़ गई। तो यहां पर सिचुएशन ये होने वाला है। क्लियर है बच्चा, कोई कंफ्यूजन है? That is variation of conductivity with concentration. देखो जरा, variation of conductivity with concentration, text book में पढ़ेंगे आप बेहोश होकर गिर जाएंगे, आपको समझेगा ही नहीं कि सर ये लिखा क्या है, लेकिन यहां पर बहुत सिंप्लीफाई वर्जन में दे रहा हूं आपको मैं। As a dilution increases for strong electrolyte the concentration decreases and the conductivity decreases due to less number of ions per unit volume. Per unit volume, एक यूनिट वॉल्यूम मतलब एक मीटर क्यूब में नंबर ऑफ आयंस कम हो जाते हैं, ठीक है। As a dilution increases for weak electrolyte, yes concentration decrease होता है, लेकिन कंडक्टिविटी बच्चा बढ़ जाता है। क्यों? Because of more number of ions per unit volume. देखा ना आपने, तो ये इंफॉर्मेशन था। अब अगला इंफॉर्मेशन लेंगे हम लोग, मोलार कंडक्टिविटी विद कॉन्सेंट्रेशन। मतलब यहां पर लेने वाला हूं मैं मोलार कंडक्टिविटी विथ कॉन्सेंट्रेशन। ध्यान देना बच्चा, molar conductivity with concentration. Sir क्या होने वाला है, बहुत ध्यान से देखो जरा, सेम कंसेप्ट लेने वाला हूं। यहां पे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, यहां पे वीक इलेक्ट्रोलाइट, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, यहां पे वीक इलेक्ट्रोलाइट, कोई दिक्कत नहीं बच्चा। ये क्या है सर, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। ये क्या है सर, वीक इलेक्ट्रोलाइट है। बहुत ध्यान से देखना, strong electrolyte, weak electrolyte. Sir अच्छी बात है, अब क्या करेंगे, बस दिमाग चलाओ, समझ में आ जाएगा। इस समय बच्चा ना मोलार कंडक्टिविटी बोला है, मतलब इसको ना वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में देखना ही नहीं है। तो सर किसके रिस्पेक्ट में देखेंगे, हमको ये समझना है कि इतना सोल्यूशन जो है, जितने भी आयन होंगे वो फिक्स्ड आयन होंगे। जैसे हमने बोला ना कि दस हजार आयन थे, पिछले वाले में मैंने बोला दस हजार आयन थे, लेकिन वो एक मीटर क्यूब में थे। हमको यहाँ पर एक मीटर क्यूब के रूप में नहीं देखना है, हमको ये समझना है कि ये इस सोल्यूशन में दस हजार आयन है, तो अगर मैं इसमें पानी मिलाऊंगा तो इस दस हजार आयन को और जगह मिलेगी फ्लो करने की, क्योंकि अभी क्या है, कंजस्टेड है, एक दूसरे को चिपक के रखे है, पकड़ के रखा है, जगह कम है ना बच्चा, तो एक प्लस दूसरे माइनस को पकड़ के रखा है, तो बढ़िया से फ्लो नहीं हो पा रहा है। लेकिन जब मैं और पानी मिलाऊंगा, कॉन्सेंट्रेशन कम करूंगा, तो उनको ज्यादा जगह मिलेगी, उनको वेरिएशन ज्यादा मिलेगा, जिसकी वजह से वो तेजी से फ्लो करेंगे। तो यहां पर लॉजिक ये है कि अगर हम डाइल्यूशन बढ़ाएंगे, अभी मैंने क्या किया बच्चा, डाइल्यूशन बढ़ाया मैंने, ठीक है, मैं डाइल्यूशन कर रहा हूं, तो अगर मैं डाइल्यूशन बढ़ाऊंगा, अगर मैंने डाइल्यूशन क्या किया बच्चा, बढ़ा दिया, तो सही मायने में कॉन्सेंट्रेशन क्या कर रहा हूं मैं, कम कर रहा हूं, लेकिन जो मोलार कनेक्टिविटी है वो बढ़ेगी। क्यों? ड्यू टू लेस अट्रैक्शन, जिसकी वजह से फ्लो बहुत तेजी से होगा। वीक इलेक्ट्रोलाइट में concept will remain same, dilution बढ़ाने पे कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा बच्चा, कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा, लेकिन जो मोलार कंडक्टिविटी वो बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ आयंस बढ़ने वाले हैं। पानी मिलाने पे तो भाई वो धीरे धीरे आयन के रूप में कन्वर्ट होंगे। अच्छा, कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि सर पानी डालने पे वीक वाला आयन बन जाता है क्या? जी हाँ, अगर आप बहुत पानी मिलाएंगे तो जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, क्योंकि वीक का मतलब होता है कि they produce ion into smaller extent, मतलब कम मात्रा पानी में वो आयन नहीं बनाएंगे, लेकिन जब ज्यादा पानी डालते हैं तो वो धीरे धीरे आयन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जब यहाँ पे पानी डालेंगे तो वो आयन बनाना स्टार्ट करेंगे, भले ही वो एक मोल के हिसाब से हम, मतलब हम एक वॉल्यूम के हिसाब से नहीं देख रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पूरे सोल्यूशन में अब आयन दिखने लगा है, पहले नहीं दिख रहा था, तो वो हिसाब से ये बढ़ेगा। तो मतलब यहाँ पर दोनों ही बढ़ने वाले, दोनों ही केस में बढ़ेंगे। और ये इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे चमकता हुआ दिखाई देगा। क्या है sir? As a dilution increases, concentration of the solution decreases due to less attraction in ion, less attraction की वजह से। पीछे क्या बोला था मैंने, इनके बीच में अट्रैक्शन पहले क्या था, ज्यादा था, लेकिन अब पानी डालने पे अट्रैक्शन कम हो गया, ज्यादा फ्लो करेंगे, तो due to less attraction molar conductivity increases in strong electrolyte. और second point will remain same for weak electrolyte, मतलब मोलार कंडक्टिविटी बढ़ेगी दोनों केस में यहाँ पर, चाहे स्ट्रॉन्ग हो चाहे वीक हो। कंडक्टिविटी सिर्फ वीक वाले में बढ़ रही थी, स्ट्रॉन्ग वाले में कम हो रही थी, बट मोलार कंडक्टिविटी दोनों वाले में बढ़ रही है, because हम मोलार में वॉल्यूम ले नहीं रहे हैं। क्लियर है बच्चा, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अब यहां पर समझना है कि खोरलोश नाम के जो केमिस्ट थे उन्होंने काफी रिसर्च किया कंडक्टिविटी और मोलार कंडक्टिविटी के ऊपर, सॉरी कॉन्सेंट्रेशन और मोलार कंडक्टिविटी के ऊपर, और रिसर्च में उनको क्या मिला, एक ग्राफ मिला। ध्यान से देखना बच्चा, ग्राफ में यह समझ में आया कि variation of molar conductivity, variation of molar conductivity, variation of molar conductivity with concentration, ठीक है, दिमाग चला के रखना एकदम, मजा आएगा आपको एकदम देख के। अब इसमें उन्होंने क्या किया बच्चा, ग्राफ प्लॉट किया, ग्राफ प्लॉट किया। उन्होंने बोला कि भाई मैं ग्राफ प्लॉट करके देखूंगा कैसा आ रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ग्राफ में उन्होंने एक चीज ऑब्जर्व की। क्या ऑब्जर्व की सर? उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि मोलार कंडक्टिविटी और रूट सी का ग्राफ बनाया, मतलब उन्होंने कॉन्सेंट्रेशन को अलग अलग लेवल पे टेस्ट किया, normal concentration, square concentration, square root concentration, cube concentration, और उनको ग्राफ में एक स्क्वायर रूट वाला जो ग्राफ है उसका उनको परफेक्ट रिलेशन मिला। क्या रिलेशन मिला कि जब कॉन्सेंट्रेशन हम कम करते हैं, कम करने का मतलब डाइल्यूशन बढ़ा रहा हूं, तब मोलार कंडक्टिविटी जो है ना बच्चा मेरा, वो मोलार कंडक्टिविटी क्या होता है बच्चा, बढ़ता है। लेकिन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए कम बढ़ता है, मतलब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए केस ऐसा आया, देखो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए ग्राफ ऐसा आया। अब ये ग्राफ क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, मतलब बहुत कम वेरिएशन आया। लेकिन for weak electrolyte, for weak electrolyte ये ग्राफ ऐसा आया। तो ये किसके लिए है बच्चा, ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए। ये ग्राफ किसके लिए है, वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए। सर इससे क्या पता चल रहा है, इससे यही पता चल रहा है कि स्ट्रॉन्ग वाला जो है ना बच्चा, यहाँ पे देखो जरा इतना ही वेरिएशन दिखा रहा है, देखो यहां से इतना ही मोलार कंडक्टिविटी चेंज हो रहा है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग वाले में आयन पहले ही बन जाते हैं तो ज्यादा कंडक्टिविटी या मोलार कंडक्टिविटी बढ़ती नहीं है, कम बढ़ती है। सर जहां पर हाईएस्ट होगा, जहां पर हाईएस्ट मोलार कंडक्टिविटी होगी, उस पॉइंट को हम बोलेंगे ये लैम्डा जीरो वाला point, that is called as at zero concentration या फिर इनफाइनाइट डाइल्यूशन बोलते हैं। और इसका उन्होंने इक्वेशन दिखाया बड़ा प्यारा सा, फॉर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ध्यान देना बच्चा, for strong electrolyte there is a straight line, आप देख सकते हैं स्ट्रेट लाइन आ रहा है। तो इक्वेशन क्या मिल गया, y equal to m x plus c मिल गया। Y पे क्या अवेलेबल है जरा चेक करो सर, y पे लैम्डा अवेलेबल है, m मतलब स्लोप, स्लोप क्या है सर माइनस में आएगा because ये उल्टा जा रहा है, दिखाई दे रहा है सबको, उल्टा जा रहा है मतलब नीचे जा रहा है, तो माइनस ए ले लिया। x पर क्या है, रूट सी है, और c मतलब इंटरसेक्ट पॉइंट, क्या हो रहा है लैम्डा जीरो। तो इसको अगर मैं मॉडिफाई करूंगा तो मुझे ये आंसर मिल जाएगा जो आपके टेक्स्ट बुक में भी रहेगा। बहुत सारे बच्चे नहीं समझ पाते कि ये जनरेट कहाँ से हुआ, सडनली ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया। बच्चा इस ग्राफ से ये क्वेश्चन आता है और किसके लिए आता है, फॉर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए ही आता है। सर वीक के लिए क्या इक्वेशन होगा, वीक जो है ना बच्चा लीनियरली नहीं मिला, ग्राफ उसका स्ट्रेट लाइन नहीं मिला, इसलिए इसको निकालना मुश्किल था। और इस मुश्किल को दूर करने के लिए खरलॉच ने एक लॉ बनाया जिसका नाम था खरलॉच माइग्रेशन लॉ बोल सकते हो, ठीक है, खरलॉच का माइग्रेशन लॉ, जहां पर आयन जो होते हैं बच्चा अपना आयन मूव करता है मोलार कंडक्टिविटी दिखाने के लिए, और जो केटायन और एनायन है उनका जो मोलार कंडक्टिविटी का वैल्यू होगा उनको हम जोड़ देते हैं तो पूरा कंप्लीट मोलार कंडक्टिविटी मिलती है फॉर इनफाइनाइट डाइल्यूशन या फिर जीरो कॉन्सेंट्रेशन। और इसीलिए आपको टॉपिक निकलता है Kohlrausch law of independent migration of ion. तो सर ये किसके लिए है, ये वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए है। लॉजिक समझो पहले, क्या ये स्ट्रॉन्ग के लिए रूल है? नहीं सर, स्ट्रॉन्ग के लिए तो इक्वेशन से सॉल्व करने का, हालांकि अपने को सॉल्यूशन नहीं है इसका, कुछ मैथ मैथमेटिकल कुछ इसका डेरिवेशन या कुछ इसका न्यूमेरिकल्स नहीं आता है, बट पता चल गया कि अच्छा इसको इस मेथड से सॉल्व करके निकालते हैं मोलार कंडक्टिविटी, ये मेथड है। लेकिन सर वीक वाले को कैसे निकालेंगे, तो वीक वाले के लिए ये लॉ बनाया गया। और क्या लॉ था कि जो इंडिविजुअल आयन होते हैं वो अपने दूसरे पार्टनर के ऊपर डिपेंड नहीं करते और वो बिंदास मोलार कंडक्टिविटी क्या करते हैं बच्चा दिखाते हैं। उनमें जो केटायन और एनायन होते हैं किसी भी वीक इलेक्ट्रोलाइट के अंदर, वो इंडिविजुअल जो है कि मोलार कंडक्टिविटी क्या करते हैं बच्चे रिप्रेजेंट करते हैं, उनका सम जो है कि मोलार कंडक्टिविटी दिखाता है। यही लॉ है। The law states that at infinite dilution, जब मैं बहुत पानी मिला दूंगा, जिसको जीरो कॉन्सेंट्रेशन भी बोलते हैं, ठीक है, ईच आयन माइग्रेट्स मतलब भागता है, इंडिपेंडेंट ऑफ को आयन, अपने आयन के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, and they contribute to the total molar conductivity of the electrolyte, बराबर। एंड साथ में both cation and anion contribute to the molar conductivity of electrolyte at zero concentration. Zero concentration में क्या करते हैं, जीरो कॉन्सेंट्रेशन मतलब इनफाइनाइट डाइल्यूशन, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। और इसीलिए हम बोलेंगे दस लैम्डा जीरो जो होता है it is the sum of molar conductivity of cation and that of anion. आप ये देख सकते हैं लैम्डा जीरो मतलब molar conductivity at zero concentration या इनफाइनाइट डाइल्यूशन में ये लैम्डा है जो फिजिक्स में आप यूज करते हैं, लैम्डा प्लस एन प्लस क्या है सर, प्लस वाले का कोएफिशिएंट रहेगा, एग्जाम्पल दिखाऊंगा समझ में आएगा आपको। ये फॉर्मूला आप यहाँ पर यूज कर देना, ये आपको परफेक्ट हो गया। सर एन क्या है, एन मेरा नंबर ऑफ मोल्स हो गया उस पर्टिकुलर कैटायन और एनायन का, ठीक है। N, N plus N minus is number of moles for cation and anion. कोई दिक्कत है बच्चा? एक एग्जांपल ले लेता हूं ताकि आपको कंसेप्ट समझ में आ जाए कि क्या है। जैसे मैं आपको बोलूं C H three C O O H है, तो रुको जरा, क्वेश्चन आ गया कि लैम्डा जीरो दिख रहा है, यस सर ये दिख रहा है बच्चा, बिल्कुल दिख रहा है। क्या करेंगे जरा बोलो। तो सर एकदम सिंपल सा फंड है कि ये जो कंसेप्ट है अगर मुझे इसको सॉल्व करना होगा तो मैं ऐसे लिखूंगा। देखो पहले ये क्वेश्चन कॉपी कर लूंगा, मुझे पता है कि इसका प्लस माइनस बनने वाला, तो एक मैं ले लूंगा प्लस, तो lambda C H three C O minus, और एक ले लूंगा लैम्डा, लैम्डा जीरो ले लो, लैम्डा जीरो एच प्लस, यही इसका आंसर है, खत्म कहानी, ठीक है। अगर सर कोई आयन जैसा हो गया तो जैसे कि मैंने ले लिया C U O H twice, इसका मुझे लैम्डा जीरो निकालना है, कैसे निकालेंगे? बड़ा सिंपल है, क्या आएगा बोलो, lambda zero C U two plus plus lambda zero C L minus, sorry O H minus. अब ओ एच कितना है बच्चा, ओ एच कितना जरा बोलो सर, ओ एच यहाँ पर दो है, तो एक काम करो दो से मल्टीप्लाई कर दो, कहानी खत्म, कहानी खत्म। कुछ गया दिमाग में, ऐसा लग रहा है भाई वाह क्या सीन है, वाह वाह वाह, मजा आ गया देख के। Yes, relation between molar conductivity and of weak electrolyte and degree of dissociation, बड़ा सिंपल सा आंसर है, यहीं पे देख लो। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जब आ गया ना बच्चा, तो सिंपल याद रखने का कि degree of dissociation is the ratio of molar conductivity of certain concentration divide by molar conductivity at zero concentration. इसी को बोलते हैं वो रिलेशन। देख लो जरा, इसको ही बोलते हैं वो रिलेशन। देखो जरा समझ में आ रहा है कुछ, मस्त मजा आया एकदम, बस यही है, इसको याद रख लो। यही चीज तुमको यहाँ पर आगे दी गई है, कंफ्यूज मत होना सर क्या लिखा है। Degree of dissociation is the ratio of, एकदम वर्ड टू वर्ड मिलेगा आपको, ratio of molar conductivity of a solution at certain concentration to molar conductivity of solution at zero concentration. मतलब certain concentration to zero concentration का रेशियो जो होता है मोलार कंडक्टिविटी का, उसी को डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बोलते हैं। क्लियर है बच्चा? तो उम्मीद कर रहा हूं कि यहां तक आपको ELECTROCHEMISTRY नसों में बैठ गया होगा। यस, बहुत जबरदस्त तरीके से कंसेप्ट चल रहा है, और अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हो तो इसको जल्दी से कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि यहां पर मिलने वाले हैं आपको अनगिनत कंटेंट जब धमाकेदार तरीके से। मिलते हैं ऐसे खूबसूरत से सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।